सॉरी दस की रात को दस की रात को जो मृतक हैं दोनों गायत्री देवी और गायत्री गुप्ता और नीलेश गुप्ता, ये लोग पारिवारिक एक शादी में गए हुए थे। शादी में ये तीसरा भाई, ये जो तीसरा सदस्य है नितेश, ये शादी में नहीं गया था, ये अपने दोस्तों के साथ कुछ शाम को नाश्ता वाश्ता करने चाउमीन अंडा वगैरह खाने के लिए निकला हुआ था। लगभग साढ़े दस बजे ये लोग वापस पहुंचे, साढ़े दस से ग्यारह के बीच ये लोग दोनों वापस शादी से पहुंचे। तब तक ये भी अपने घर के पास पहुंच गया था, वहां अपने दोस्तों के साथ में था। जब इसने देखा कि माँ बाप, माँ और भाई आ गए हैं तो ये भी उनके पीछे पीछे घर पे पहुंचा। ये लोग घर पे गए, वहां पे थोड़ी बहुत बातें हुई शादी के संबंध में, परिवार के संबंध में, जो शादी में लोग गए थे वहाँ कौन कौन आया था इसके बारे में चर्चा हुई। और उसके बाद फिर रात फिर ये लोग सोने चले गए। रात में इसका कहना है कि लगभग ढाई बजे इसको सिगरेट पीने की आदत है, इसे सिगरेट पीने की इच्छा हुई, रात में उठा और बाहर आंगन में जाकर के सिगरेट पीने लगा। सिगरेट पी के जब ये वापस आया तो इसके भाई की नींद खुल गई और भाई ने इससे पूछा कि कहाँ गए थे तुम, तो इसने बताया कि मैं बाहर सिगरेट पीने गया था। तो उस बात पे थोड़ा भाई नाराज हो गया कि तुम्हारा रोज रोज का नाटक है, हमारी नींद खराब कर देते हो। इस तरीके से कुछ इनके बीच में बात बातें हुई। इसके पहले का बैकग्राउंड ये है कि दोनों भाइयों के बीच में बहुत अच्छे संबंध नहीं थे। लगभग पिछले पाँच छः महीने से जैसा इसने बताया है कि इन दोनों के संबंध काफ़ी खराब हो चुके थे। बड़ा भाई जो है उसकी शादी नहीं हुई थी और वो किसी एक किसी को पसंद करता था और उससे शादी इसलिए नहीं हो सकती थी क्योंकि वो कास्ट की लड़की नहीं थी। इस बात को लेकर के छोटा भाई थोड़ा परेशान था क्योंकि उसकी वजह से छोटे भाई की भी शादी नहीं हो रही थी। और साथ साथ दोनों का बिजनेस जो है अलग अलग था। जो छोटा भाई है नितेश, उसका अपना खुद का किराना स्टोर था जहाँ पे वो, जिसे वो चलाता था, और बड़ा भाई जो है वो मार्केट्स में घूम घूम करके अपने दुकान लगाता था। छोटे भाई को पिछले कुछ महीनों से बिजनेस में नुकसान था। उसने उसको जो मुनाफा पहले हो रहा था वो नहीं हो पा रहा था, तो बिजनेस एक तरीके से ठप था। और इस बीच में उसने काफ़ी ज़्यादा पैसे जो है लोन से उठा रखे थे मार्केट से। और भाई, बड़े भाई से जब भी उसकी फाइनेंशियल मैटर्स को लेकर बात होती थी तो बड़ा भाई कोई विशेष इसको सहयोग नहीं करता था। प्रॉपर्टी को लेकर के भी इनके बीच बात हुई थी कि अनुपमा चौक में जो प्रॉपर्टी है उसको बेच करके ऑलरेडी एक इनका एक्सटेंडेड फैमिली जहाँ रहती है, चाचा, वो भी एक प्रॉपर्टी इनकी थी, तो इनके साथ में ही रहेंगे, वहीं घर बना के, ऐसी इनकी बात थी। लेकिन बड़ा भाई, बड़े भाई ने इस चीज़ से भी साफ इनकार कर दिया था। कहीं ना कहीं उसके मन में कुंठा भर गई थी क्योंकि वो फाइनेंशियल बर्डन भी उसके ऊपर था, दूसरा शादी की भी एक समस्या थी। तो इन सब चीज़ों को लेकर के इनके बीच में पिछले पाँच छः महीने से रिश्ते खराब थे। तो कल जब ये इस तरीके से बात हुई, रात में बहस हुई, तो आवेश में आकर के इन दोनों के बीच में थोड़ी हाथापाई जैसी हुई। बड़े भाई ने जब इसको इसको धकेलने का प्रयास किया, ये साइड हुआ, बड़ा भाई गिर गया जैसे इसने बताया। और आवेश में आकर के जो वहाँ पास में बर्तन रखे हुए थे, उसमें से एक बर्तन उठा करके इसने उनके ऊपर हमला कर दिया। इतना ये सब जब हो रहा था तो माँ की भी नींद खुली, वो भी आई और वो भी फिर इसके ऊपर थोड़ा नाराज होने लगी। उसको जैसा इसने बताया कि इसके ऊपर हाथ उठाने लगी और इसने आवेश में आकर के फिर उसी बर्तन से माँ के ऊपर भी हमला कर दिया और माँ के भी सर पे चोट लगी है, भाई के सर पे भी चोट लगी थी। फिर भी अब इसके दिमाग में ये बात आ गई थी कि अब इन दोनों को खत्म ही कर दूंगा मैं। और उसके बाद फिर जब देखा हमला करने के बाद भी ये लोग क्योंकि जीवित थे उस समय, तो इसने एक बरमुडा जो होता है उसका जो लेस होता है वो वहीं पे इसके खाट में पड़ा हुआ था, हमेशा इसके पास रहता था जैसे इसने बताया। उससे इसने अपने भाई के अपने भाई का गला घोटा और वहीं पास में जो कपड़ा सुखाने वाली रस्सी रहती है वो भी पड़ी हुई थी, उससे अपने माँ का गला घोटा, स्ट्रैंगुलेशन, दोनों को स्ट्रैंगुलेट किया और दोनों की मृत्यु हो गई। इसके बाद फिर जब ये दोनों की हत्या कर दिया, फिर इसके दिमाग में ये बात आई कि अब अपने आप को कैसे सेव किया जाए, तो थोड़ा इसने सोच विचार करके फिर जो घर की अलमारी थी पहले उसको थोड़ा अपने तोड़ा है, उसको सामान को बिखराया है और चोरी या डकैती जैसी कोई घटना दिखाने का प्रयास इसने किया। उसके बाद फिर बगल वाले कमरे में बड़ी सी एक रस्सी जो इनके दुकान वगैरह में काम आती है वो रखी रहती है, तो उसको लेकर के फिर ये बाथरूम में गया। इसने अपने आप को ही पैर पैर को बांधा और उसी रस्सी के अगले सिरे से हाथ को बांध करके ये वहीं पर चुपचाप से लेट गया। लगभग दो घंटे लेटा रहा। उसके बाद फिर जब सुबह पड़ोसियों ने आवाज़ दी और जब उन्होंने झांक करके देखा तो फिर जो पुलिस को खबर किया और फिर जब सब पहुंचे तो फिर ये वहां फिर बेहोशी का नाटक करने लगा और अपने आप को बचाने के लिए इस तरीके की इसने कहानी अपने मन में बना ली थी। तो पूरे घटनाक्रम में जैसा मैंने आपको बताया, एक पारिवारिक इनका विवाद था और आवेश में आकर के दोनों की हत्या इसने कर दी थी और खुद को बचाने के लिए एक कहानी इसने गढ़ी थी। और हम लोगों के पास में काफ़ी सारे साइंटिफिक एविडेंस भी हैं इसके खिलाफ में, जिसके बेसिस पे हम इसको क्रॉस क्वेश्चन कर पाए और फिर इसको फाइनली अपना अपराध कबूल करना पड़ा। मतलब इसने जो छोटी छोटी कंपनी से लोन इसने काफ़ी उठा रखा था, इसका कहना था कि मार्केट से लोन उठा करके अपना जो धंधा क्योंकि अच्छे से चल नहीं रहा था उसमें इसने कुछ पैसे लगाए थे और उसके अलावा और भी कुछ आवश्यकताओं के लिए इसने पैसे उठाए थे। तो लोन आ, कितना साढ़े छः सात लाख रुपए का था। हाँ।
अभी और डिटेल्स लेना बाकी है। दबाव था क्या? जैसा कुछ है क्या कि
अभी अभी नहीं, लोन वालों का दबाव ऐसा नहीं था इसके ऊपर में। हालांकि लोन के लिए इसके पास जरूर पैसे आते थे लोन चुकाने के लिए, लेकिन ऐसा किसी ने आकर के थ्रेटन नहीं किया था या कोई धमकी नहीं दी थी। बट
सर जुआ और सट्टे के।
नहीं, अभी इसके जितने भी इससे बातचीत हुई है उसमें जुए सट्टे की बात नहीं आई है। एक बात आई है कि साइबर जब साइबर ठगी इसके साथ एक बार बीच में हुई थी तो कुछ पैसे उसमें भी इसका नुकसान हो गया था।
सर जमीन खरीदी बिक्री का भी जैसे बता रहे थे।
इसमें शुरुआत में ये बात आई थी कि कोई ज़मीन और प्रॉपर्टी को लेकर के इनके बीच में विवाद हुआ था, लेकिन अभी वो बात पूरी तरीके से कंफर्म नहीं हुई है। अभी क्योंकि बिल्कुल शुरुआती स्टेज पे हमने पूछताछ की है तो अभी और भी इसमें काफ़ी सारे और भी बातें खुल करके सामने आएंगी।
Sir ma'am.